हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का DISHA CLASSES ONLINE YouTube channel पर। आज हम देखेंगे कक्षा 7th का जो वर्कशीट आया है गणित विषय में, किस प्रकार से आपको सॉल्यूशन लिखना है। और अगर आपने लिख लिया हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक बार ज़रूर पूरा चेक करें, क्या पता कुछ गलत हो गया हो तो। तो गणित में पहला वाला क्वेश्चन देखते हैं, संख्या एक करोड़ में कितने दस हज़ार होते हैं। तो देखिए संख्या एक करोड़ में, एक करोड़ में देखिए कितने शून्य होते हैं, तो मैं बताता हूँ आपको सात शून्य होते हैं। दस हज़ार में चार शून्य होते हैं तो तीन शून्य और चाहिए अपने को, तो तीन शून्य कहाँ मिलेंगे अपने को, ऑप्शन नंबर डी। तो उत्तर में आपको डी करके एक हज़ार लिख देना है। ओके, नेक्स्ट, ये जो हमारा जोड़ घटाने वाला क्वेश्चन है, माइनस सेवन और माइनस एट होता है माइनस पंद्रह और माइनस माइनस प्लस का पच्चीस, पच्चीस में से पंद्रह जाएगा तो प्लस का दस, ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहेगा। ओके, तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान देने वाली बात है क्योंकि प्लस माइनस में थोड़ा चेक करना है आपको। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसका जो प्रश्न क्रमांक टू है, अगर हमारे पास दे रखा है दो बर्तन है जिसमें एक में टू पॉइंट सिक्स लीटर है, एक में टू पॉइंट फोर लीटर है, यदि दो बर्तन में बराबर पानी रखा जाए तो प्रत्येक बर्तन में कितना आएगा। तो इसको थोड़ा बड़ा लेवल पर भी कर सकते हैं आप आराम से। मैं यहाँ पर बता दूँ दो दशमलव छः और दो दशमलव चार को जोड़ोगे तो टोटल आएगा आपके पास पाँच लीटर। तो पाँच लीटर का आधा कितना होता है, ढाई लीटर। प्रत्येक बर्तन में ढाई लीटर होगा। आप आराम से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास बोल रहा है, अच्छा क्वेश्चन है ये, इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। एक समबहुभुज, समबहुभुज का मतलब होता है जिसकी भुजाएं समान हो। जब भी सम दिख जाए ना आपको, उसका अर्थ होता है समान। समान बहुभुज की प्रत्येक भुजा कितने की, ढाई की, दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर की है। बहुभुज का परिमाप बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। तो इस बहुभुज में कितनी भुजाएं, देखिए ढाई ढाई को अगर अपन गिनेंगे तो पांच बार गिनेंगे तो साढ़े बारह हो जाएंगे, क्योंकि ढाई ढाई दो बार गिनेंगे तो पाँच, फिर दो बार गिनेंगे तो दस, और फिर एक बार और गिनेंगे तो ये। और इसको हल करने का पूरा तरीका इस प्रकार से आपको लिखना है अगर लिखना हो तो। ओके, नहीं तो आपका डायरेक्टली अगर आंसर चाहिए तो इसका एक नंबर में पूछा गया इस बहुभुज में कितनी भुजाएं होगी, तो इस बहुभुज में पांच भुजाएं होगी। ओके, भुजाओं की संख्या एन है और परिमाप होता है कुल भुजाओं का गुणा। तो यहाँ पर अपन बारह दशमलव पाँच परिमाप है और एन गुणित दो दशमलव पाँच, ये दो दशमलव पाँच कहाँ आ जाएगा, बटे में आ जाएगा, ये बटे में आ गया। और दोनों तरफ दस दस का गुणा कर दिया और एक सौ पच्चीस दशमलव से ये दस कट गया, दशमलव से दस कट गया, और इसको काटेंगे तो पाँच उत्तर आ जाएंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। दिए गए चित्र में ये बहुत ही अच्छा चित्र है और इसमें आपको बताना है कि कौन-कौन से कोण होंगे। ओके, तो मैं आपको देखिए थोड़ा ध्यान से यहाँ पर थोड़ा चित्र को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले अंतः कोण, अंतः कोण मतलब जो अंदर की ओर है, तो तीन चार कोम, तीन कोमा चार कोमा पाँच कोमा छः, ओके, ये आपको लिख देना है कोण के निशान करके। नेक्स्ट बाह्य कोण जो बाहर की ओर है, one comma two seven comma eight. Okay, next संगत कोण, संगत कोण की अगर मैं बात करूं तो यहां पर देखिए कि सीढ़ियों वाले एक के संगत कोण है सात है, सॉरी एक के संगत है यहाँ पर पांच और दो के संगत है छह, तो ये सभी बराबर होते हैं, इसलिए अगर आपको ऐसा करके लिखेंगे तो बराबर करके लिखेंगे तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। एक बराबर पांच, दो बराबर छह, तीन बराबर सात और चार बराबर आठ, ये सभी संगत कोण है। आखिरी वाला पूछा गया एकांतर कोण कौन है, तो एकांतर में आपको देख लेना जेड कहाँ बन रहा है, जेड। तो कोण तीन बराबर कोण छः और कोण चार बराबर कोण पाँच, ये दोनों क्या है, एकांतर कोण है। ओके, ये आपका क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर फोर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। एक आकृति दे रखी है आपके सामने और पूछे गए नीचे इनसे रिलेट करके क्वेश्चन। प्रश्नों की तरफ ध्यान देते हैं अपन। पहला वाला प्रश्न, ए से सी तक जाने में तय की गई दूरी। देखिए ए से सी तक जाने में कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी, 400 ये है और 500 ये है, टोटल हमारे पास आ जाएगा उत्तर 900। ओके, ये टोटल आंसर आ जाएगा 900 किलोमीटर की दूरी। नेक्स्ट, बस द्वारा तय की गई टोटल दूरी, तो अगर आप सबको जोड़ेंगे ऊपर जो आकृति दी है तो आपके पास 2000 आ जाएगा। ओके, बस द्वारा कुल तय की गई दूरी में लिया गया समय, तो समय बराबर किस तरीके से, अगर आपने फार्मूला पढ़ा हो तो चाल बराबर दूरी बटा समय, तो टोटल 2000 है और 50 की चाल है आपके पास प्रश्न में दे रखी है, देखिए ये 50 की चाल है, तो 50 में अगर 2000 में अगर मैं 50 का भाग दूंगा तो 40 घंटा आपका पास समय आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट, ए से बी और डी से ई की दूरियों का अनुपात, ए से बी की दूरी कितनी है 400 और डी से ई की दूरी है 600, तो 400 बटे 600 करोगे, अगर आप काटोगे ना उनको तो 0 से 0 कट जाएंगे, 4 बटे छः आएगा, जिसको अगर काटोगे तो दो अनुपात तीन आएगा। ओके, आपको ऐसा कैसे आंसर लिख देना है। नेक्स्ट हमारे पास एक दे रखा है कक्षा सातवीं के 20 बच्चों की ऊंचाई दी गई है ये हमारे पास, और एक बारंबारता सारणी बनानी। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप एज it is इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पूरा हमने गिन के लिख रखा है। टेली चिन्ह जो होता है, मिलान चिन्ह इस प्रकार से लिखना है और इनकी संख्या यहाँ लिखनी है और इधर जो जो ऊंचाई है वो लिख देनी। ओके, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। अच्छा क्वेश्चन ये प्रोजेक्ट कार्य का है हमारा, तो देखिएगा मैं पूरा वीडियो हर एक पेपर का आपको बताने वाला हूँ, इसलिए चैनल सब्सक्राइब करें और शेयर कर सकते करें, लाइक करें अच्छा लगे तो, और कुछ भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। देखिएगा ये क्वेश्चन है, विद्यार्थी पांच परिवारों में दैनिक आपको एक सारणी बनानी है। ये सारणी हमने हमारे हिसाब से बनाई है, आप अपने अनुसार भी बना सकते हैं। अगर आप कुछ अपने अनुसार नहीं बनाना चाहते हैं तो आप एज it is ये सारणी बना सकते हैं। ओके, ऐसी सारणी आपको बना लेनी है और फिर इसके अनुसार नीचे गिनकर आपको आंसर लिख देने। ओके, राशन पर आने वाला मासिक खर्च कितना है, तो राशन वाला कितना है, ये राशन, ये दैनिक खर्च है, तो इसको जोड़कर इस ये जो दे रखा है ना आंसर, इसमें तीस का गुणा करना है। ओके, हमारे पास जो स्टूडेंट है उन्होंने नहीं किया है, इसमें तीस का गुणा करेंगे तो उत्तर जो आएगा वो हमारे को लिख देना है। Okay, zero zero nine nine double zero नौ हमारे पास इस तरीके से आ जाएगा, नौ हज़ार नौ सौ रुपये आ जाएगा। नेक्स्ट, दूध पर आने वाला मासिक खर्च, ये दैनिक खर्च है, इसमें तीस का गुणा करेंगे तो चार हज़ार पाँच सौ रुपये आ जाएगा। सब्जी पर आने वाला मासिक खर्च है तीन सौ, और इसमें गुणा जरूर करिएगा आप। ओके, उन स्टूडेंट ने नहीं किया है तो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर तीन सौ में अगर हमने तीस का गुणा किया तो यहाँ पर नौ हज़ार रुपये आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट, किस मद में सबसे अधिक खर्च हुआ था, अगर आपने टेबल पूरी ऊपर से उतारी है तो आपको डायरेक्टली राशन पर लिख देना है।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, राशन पर आने वाला मासिक खर्च दूध पर आने वाले मासिक खर्च से कितना अधिक है, तो ये आपको देखना है, पूरा ये आंसर नहीं लिखना है। उसमें ऊपर जो मासिक खर्च की बात की गई है तो हमने देखा था 9,900 में से पैंतालीस सौ रुपये घटाकर आपको लिख देना है। तो 9,900 में से अगर पैंतालीस सौ अगर आप माइनस करेंगे तो कितना आएगा आप खुद ही सोच सकते हैं, फाइव फोर डबल जीरो, चौपन सौ रुपये आएगा। नेक्स्ट, पांच परिवारों में वार्षिक खर्च का आकलन। अब यहाँ पर आपको वार्षिक खर्च बताना है, जो भी आपका उत्तर आया ऊपर टेबल में उसमें बारह का गुणा करके इस तरीके से आपको लिख देना है, यही आंसर आपको लिखना है। ओके, तो ये आपका पूरा गणित वाला पेपर हो चुका है। कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करें, मैं ज़रूर डालूंगा। Okay, thank you.